नमस्कार दोस्तों, Quality HUB India के इस मॉड्यूल में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस मॉड्यूल में हम spring और spring कितने तरह के होते हैं, कितने टाइप्स के springs होते हैं, इनके बारे में हम जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि आखिर spring होता क्या है। तो दोस्तों, spring जो है काफी कॉमन आइटम है हमारे रोजमर्रा की लाइफ का। आप कोई पेन ले लें, काफी सारे पेन में भी आपको spring नजर आएगा। चाहे आप बड़ी गाड़ियों के ले लें, गाड़ियों में भी spring का इस्तेमाल होता है। बहुत सारे मैकेनिकल डिवाइसेस में spring का इस्तेमाल होता है, मेडिकल डिवाइसेस में spring का इस्तेमाल होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में spring का इस्तेमाल होता है। तो spring जो है दोस्तों, ये काफी कॉमन आइटम है हमारी रोजमर्रा की लाइफ का। तो दोस्तों, हम spring को डिफाइन कर सकते हैं कि एक इलास्टिक मशीन एलिमेंट है जो कि अगर हम लोड अप्लाई करें तो उसमें डिफ्लेक्ट हो सकता है और लोड के हटने के बाद में ये अपने पुराने शेप को रीगेन कर सकता है। तो दोस्तों, हम एक तरीके से कह सकते हैं कि spring जो है वो इस तरह के मटेरियल से बना होता है जैसा कि हाई यील्ड स्ट्रेंथ होता है, जो कि अपने इलास्टिक प्रॉपर्टीज को रिटेन करता है। दोस्तों, spring का इस्तेमाल काफी सारे इक्विपमेंट्स में शॉक को ऑब्जर्व करने के लिए एज ए शॉक ऑब्जर्वर का इस्तेमाल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आपने काफी सारे बड़े-बड़े ट्रेनों में भी देखा होगा, बड़े-बड़े spring का इस्तेमाल किया जाता है और काफी सारे जगहों में spring का इस्तेमाल हम शॉक और वाइब्रेशन को ट्रांसफर करने के लिए भी या रजिस्ट करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि Spring मटेरियल्स क्या होता है, यानी कि spring को बनाने के लिए किन-किन तरह के मटेरियल्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, spring जो होते हैं बहुत वैरायटीज के होते हैं। अब कौन-कौन से वैरायटी के spring होते हैं हम इसको आगे में जानेंगे। लेकिन अगर हम बात करें Spring मटेरियल्स की, तो spring बनाने के लिए भी बहुत तरह के मटेरियल्स का इस्तेमाल होता है। कुछ कॉमन मटेरियल्स का जो इस्तेमाल होता है spring बनाने के लिए, उसमें oil tempered steel, stainless steel, Elgiloy, Inconel, Monel, titanium और क्रोम सिलिकॉन का काफी कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है। अब दोस्तों, चूंकि मोस्टली जो मटेरियल का इस्तेमाल किया जाता है spring के लिए, अब नाम के हिसाब से इसको हम spring मेटल भी कहते हैं। और जो कॉमनली spring स्टील का इस्तेमाल किया जाता है वो मोस्टली लो अलॉय मैंगनीज या लो कार्बन स्टील या हाई कार्बन स्टील के मटेरियल होते हैं, जिसमें कि यील्ड स्ट्रेंथ होती है काफी हाई होती है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि हम क्यों mechanical spring का इस्तेमाल करते हैं अलग-अलग डिवाइसेस में, अलग-अलग इक्विपमेंट्स में। तो दोस्तों, spring को इस्तेमाल करने के काफी सारे पर्पजेस होते हैं। कुछ कॉमन पर्पजेस जो होते हैं spring इस्तेमाल करने का, एक तो है कि शॉक को हम ऑब्जॉर्ब करने के लिए शॉक ऑब्जर्वर इस्तेमाल करते हैं, एनर्जी को स्टोर करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, फोर्स को मेजर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, रिटर्न मोशन के लिए इस्तेमाल करते हैं, वाइब्रेशन कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, या काफी सारी जगहों में हम रिंग को रिटेन करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। ये कुछ ब्रॉड लेवल के रिक्वायरमेंट्स हो गए जहां पर कि जिस पर्पजेस के लिए spring का इस्तेमाल होता है। वैसे इसके अलावा कुछ और रिक्वायरमेंट भी है जहां पर कि spring का इस्तेमाल होता है। आइए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि spring जो होते हैं कितने तरह के होते हैं और क्या उनके इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है। तो दोस्तों, spring काफी सारे टाइप्स के होते हैं।
हम इस मॉड्यूल में जो समझने वाले हैं, हम ब्रॉडली पाँच तरह के spring के बारे में समझने वाले हैं। पहला जो है Helical spring है, दूसरा जो है leaf spring है, थर्ड जो है Disc spring है, जिसे कि हम belleville spring भी कहते हैं, फोर्थ जो है वॉल्यूट और conical spring है, और फिफ्थ जो है वो है स्पेशल पर्पस Springs. वैसे इसके अलावा भी काफी सारे तरह के Springs होते हैं, और जो हमारा पहला जो spring है Helical spring, इसमें भी काफी सारे तरह के spring होते हैं, उनके बारे में हम समझते हैं। तो दोस्तों, पहला जो हमारा spring है जो कि काफी कॉमनली इस्तेमाल किए जाने वाला spring है, इसे कहते हैं हम Helical spring. और जैसा कि आप यहाँ पर पिक्चर में देख रहे हैं, Helical spring का जो शेप होता है टिपिकली एक कॉइल के फॉर्म होता है या हेलिक्स के शेप में होता है। और इसको इस्तेमाल करने का जो कॉमन पर्पजेस होता है कि हमारा जो कंप्रेसिव और टेंसाइल लोड्स होता है उसको हैंडल करने के लिए हम इसका मोस्टली इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, Helical spring जो है सबसे कॉमनली इस्तेमाल किए जाने वाला mechanical spring है। और दोस्तों, अगर हम लोग लोड कंडीशन के हिसाब से Helical spring को, अ, क्लासीफाई करें तो इसको हम फोर कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला कैटेगरी हो गया ओपन coil spring, जिसे कि कंप्रेशन Helical spring भी कहा जाता है। दूसरा हो जाएगा क्लोज्ड coil spring, जिसे कि टेंशन Helical spring भी कहते हैं। और थर्ड हो जाएगा टॉर्सन spring, फोर्थ हो जाएगा स्पाइरल spring. आइए अब हम जरा आगे बढ़ते हैं और जो फोर तरह के जो फोर कैटेगरी के हमने Helical spring के बारे में बात की उसको थोड़ा सा ब्रीफ में समझते हैं। तो दोस्तों, पहला हमारा टाइप हो गया Helical spring का, वो है tension spring. तो दोस्तों, tension spring जो है इसे हम extension spring भी कहते हैं। और tension spring जो है एक तरीके से compression spring का एक एकदम ऑपोजिट होता है। और इस तरह के जो spring होते हैं उसमें हुक टाइप का या आई टाइप का जो शेप होता है किसी एक एंड में टिपिकली होता है। अगर इसके application की बात करें तो लीवर मैकेनिज्म में, हमारे गैरेज डोर में जो काउंटर बैलेंसिंग होता है वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल वेइंग मशीन में होता है, इसका इस्तेमाल गैरेज डोर के असेंबली में भी किया जाता है। हमारा दूसरा तरह का जो Helical spring हो गया दोस्तों, वो हो गया compression spring. इस तरह के जो spring होते हैं दोस्तों, ये ओपन कॉइल Helical spring होते हैं। और इस तरह के हम हेलिकल कॉइल को प्रेस करते हैं या स्क्वीज करते हैं लोड अप्लाई करके, ये कंप्रेसिव या पुश फोर्सेस को रेजिस्ट करता है। और इसका अगर application की बात करें तो इसका application हम मोटरसाइकिल के सस्पेंशन में करते हैं, पेन में इसका इस्तेमाल होता है, लॉक में इसका इस्तेमाल होता है, काउचेस में और लाइटर में भी इसका इस्तेमाल होता है। थर्ड टाइप का Helical spring हो गया हमारा दोस्तों, वो है टॉर्सन Springs. और जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, इसका शेप जो है ये हेलिकल टाइप का या स्पाइरल टाइप का शेप भी हो सकता है। और इस तरह के spring का मोस्टली इस्तेमाल सर्किट ब्रेकर के मैकेनिज्म में किया जाता है। इसके अलावा अगर इसका application की बात करें तो इसका इस्तेमाल माउस ट्रैप में, रॉकर स्विचेस में, क्लॉथ्स के पिन में, ऑटोमोबाइल के स्टार्टर में और डोर के हिंजेस में भी इसका इस्तेमाल होता है। और हमारा फोर्थ टाइप का जो Helical spring है दोस्तों, ये है स्पाइरल spring. स्पाइरल spring को दोस्तों क्लॉक spring या कांस्टेंट फोर्स spring के नाम से भी जाना जाता है। इसका इस्तेमाल दोस्तों हम उस जगह में करते हैं जहाँ पर कि कोई कांस्टेंट रोटेशनल मैकेनिज्म हो और कंटिन्यूसली कोई कांस्टेंट फोर्स जो है वो रिलीज किया जा रहा हो। और इसके अगर application की बात करें दोस्तों तो इसका application हम ऑटोमोटिव सीट रिक्लाइनर में करते हैं, वॉच में किया जाता है, अलार्म क्लॉक में किया जाता है, विंडो रेगुलेटर में किया जाता है और डीसी मोटर में भी इसका इस्तेमाल होता है। अगला जो कैटेगरी हमारा spring का है दोस्तों, ये है leaf spring. ये काफी कॉमनली इस्तेमाल किए जाने वाला spring है और जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, इसको टिपिकली जो आ, हमारे ऑटोमोटिव के जो गैरेजेस वगैरह होते हैं उसको कमानी वगैरह कहते हैं। इसमें अलग अलग साइजेस के प्लेट्स होते हैं जिसको कि एक पर एक करके रखा हुआ रहता है और इसका जो कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है वो व्हीकल के सस्पेंशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अगर एडवांटेजेस की बात करें दोस्तों तो leaf spring जो होता है इसको कंस्ट्रक्ट करना, इसको बनाना काफी आसान होता है और spring जो होते हैं काफी स्ट्रांग होते हैं क्योंकि काफी हाई लेवल के लोड कैरिंग कैपेसिटी इसकी होती है। हमारा अगला कैटेगरी का spring जो है दोस्तों ये है disc spring. और जैसा कि नाम सजेस्ट कर रहा है disc spring, इसमें अलग अलग लेयर के डिस्क होते हैं जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, और उन डिस्क को बोल्ट या ट्यूब के माध्यम से उनको जोड़ के रखा जाता है। तो दोस्तों disc spring या belleville spring जो होता है, जो कि मोस्टली कोन शेप्ड का spring होता है, इसका इंस्टॉलेशन करना काफी आसान होता है, काफी कम स्पेस ये लेता है और लेकिन काफी ज्यादा लोड कैरिंग इसकी कैपेसिटी होती है। और अगर इसका application की बात करें दोस्तों तो इसका application हम स्लिप क्लच में, ओवरलोड क्लचेस में, हाई प्रेशर वाल्व में और ड्रिल बिट शॉक ऑब्जर्वर में भी करते हैं। हमारा अगला कैटेगरी ऑफ spring जो है दोस्तों ये है कोनिकल एंड volutespring. दोस्तों जैसे कि आप शेप में यहाँ पर देख रहे हैं कोनिकल या volutespring का, इसका application काफी स्पेशल होता है। अगर conical spring की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं conical spring का जो शेप होता है इसमें इक्वल अमाउंट ऑफ पिचेस दिया रहता है, यानी कि जो गैप्स होता है पिचेस का वो सेम रहता है, जबकि volutespring में ये थोड़ा सा पैराबोलिक टाइप का रहता है, यानी कि दोनों साइड में थोड़ा टेपर होते हुए चलता है ये। और हमारा जो पांचवा कैटेगरी ऑफ spring है दोस्तों ये है स्पेशल पर्पस spring. और जैसे कि नाम बता रहा है स्पेशल पर्पस, यानी कि इसका application जो है बहुत ही स्पेशलाइज एरिया में अलग-अलग तरह के application में किया जाता है। दोस्तों इसके अलावा इंडस्ट्री में काफी सारे तरह के और भी spring का इस्तेमाल किया जाता है। अगर मैं कुछ का नाम आपको बताऊं तो constant spring, variable spring, variable stiffness spring, flat spring, machined spring, serpentine spring, cantilever springs, hair spring या balance spring, V spring, gas spring, ideal spring, main spring, negator spring, progressive rate coil spring. ये कुछ नाम और भी हैं जो कि इंडस्ट्री में इस्तेमाल किए जाते हैं आपके इंफॉर्मेशन के लिए। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस प्रोग्राम से आपको spring, types of spring, spring material के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन मिला होगा और आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। तो दोस्तों अपनी लर्निंग को और आगे बढ़ाने के लिए और अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेके जाने के लिए आप हमारे online training cum certification programme का बेनिफिट उठा सकते हैं। उसके लिए आप गूगल प्ले स्टोर में जाके हमारे ऐप को, Quality HUB India के ऐप को फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद में आप हमारे कोर्सेज को चेक कर सकते हैं और जो भी कोई कोर्सेस आपको पसंद आता है उसको आप वहां से ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। बाय करने के बाद में अपने मोबाइल से, लैपटॉप से, टैबलेट से आप घर बैठे कहीं पर भी उसको पढ़ सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं, रिफर कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि Quality HUB India आपकी कंपनी में आके किसी तरह कंसल्टिंग जो कि हमसे रिलेवेंट है, चाहे सिस्टम इंप्लीमेंटेशन करना हो, लीन मैन्युफैक्चरिंग, टीक्यूएम, टीपीएम इंप्लीमेंटेशन करना हो, या कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम करना हो, टेक्निकल ट्रेनिंग प्रोग्राम या सिस्टम पर ट्रेनिंग प्रोग्राम, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे वेबसाइट को भी विजिट करना ना भूलें, www.qualityhubindia.com। वहां पर भी आपको हमारे एक्टिविटी से पर्टेनिंग काफी सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएंगी। और दोस्तों, किसी भी तरह के क्वेरी पे आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।